धनतेरस 2023 10 या 11 नवंबर, ना हो कंफ्यूज, ये है खरीदारी के शुभ मुहूर्त। आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे साल 2023 में धनतेरस या dhantrayodashi कब है, पूजा और खरीदारी के शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और धनतेरस के दिन घर लाई जाने वाली कुछ विशेष चीजों के बारे में।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Upchar Nuskhe में।
पंचांग के अनुसार धनतेरस के दिन से 5 दिवसीय दिवाली पर्व की शुरुआत होती है। हर साल कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को धनतेरस मनाते हैं। इसे धन त्रयोदशी भी कहते हैं। इस दिन प्रदोष व्रत भी रखा जाता है। प्राचीन मान्यता अनुसार धनतेरस के दिन बर्तन खरीदना शुभ होता है। इस दिन शाम के समय माता लक्ष्मी और धन के अधिपति कुबेर की पूजा करने से आर्थिक स्थिति मजबूत होती है। आइए जानते हैं इस साल धनतेरस कब है, धनतेरस पर पूजा और खरीदारी का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और इस दिन क्या खरीदना शुभ होता है। धनतेरस तिथि व शुभ मुहूर्त 2023। साल 2023 में धनतेरस का पर्व 10 नवंबर शुक्रवार को है। भगवान गणेश, कुबेर और लक्ष्मी पूजा का शुभ मुहूर्त शाम 5:47 से शाम 7:47 तक। प्रदोष काल पूजा मुहूर्त शाम 5:30 से रात्रि 8:08 तक। वृषभ काल पूजा मुहूर्त सायंकाल 5:43 से रात्रि 7:43। त्रयोदशी तिथि प्रारंभ होगी 10 नवंबर दोपहर 12:35 पर। त्रयोदशी तिथि समाप्त होगी 11 नवंबर दोपहर 1:57 पर। धनतेरस खरीदारी शुभ मुहूर्त। धनतेरस पर सोना, चांदी और बर्तन खरीदने की परंपरा है। इस साल 10 नवंबर को धनतेरस के दिन खरीदारी का सबसे शुभ समय दोपहर 2:35 से 11 नवंबर 2023 की सुबह 6:40 के बीच है। इसके अलावा 11 नवंबर को सुबह 6:40 से दोपहर 1:57 तक का समय भी खरीदारी के लिए विशेष शुभ रहेगा। धनतेरस पूजन विधि। शास्त्रों के अनुसार धनतेरस के दिन लक्ष्मी, गणेश, धन्वंतरी जी और कुबेर पूजन किया जाता है। धनतेरस की शाम उत्तर दिशा में कुबेर, धन्वंतरी जी और लक्ष्मी गणेश जी की प्रतिमा स्थापित कर प्रतिमा के सामने घी का दीपक जलाएं। अब सभी प्रतिमाओं को चंदन का तिलक कर फल, फूल व अन्य पूजन सामग्री अर्पण करें। भगवान कुबेर को सफेद मिठाई और भगवान धन्वंतरी जी को पीली मिठाई चढ़ाएं। पूजा के समय कुबेर मंत्र का जाप करें। अब धन्वंतरी स्त्रोत का पाठ करें। धनतेरस की शाम घर के बाहर मुख्य द्वार पर और आंगन में दीप जलाने की परंपरा है। शास्त्रों के अनुसार कार्तिक कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी की रात यम देवता का पूजन कर दक्षिण दिशा में यम के नाम का दीपक रखना चाहिए। अंत में सभी की आरती कर उनका आशीर्वाद लेना चाहिए। धनतेरस पर क्या क्या खरीदे? शास्त्रों के अनुसार धनतेरस के दिन धातु की चीजें खरीदना बहुत ही शुभ होता है। धनतेरस के दिन कोई न कोई धातु की चीज खरीदकर घर लाने से सुख समृद्धि बढ़ती है।
इस दिन पीतल या तांबे के बर्तन, सोना चांदी, सोने चांदी के बने सिक्के खरीदने की मान्यता है। इसके अलावा जो लोग सोना चांदी नहीं खरीदना चाहते उन्हें आज के दिन झाड़ू, नमक, साबुत धनिया के बीज, कमलगट्टे की माला, लक्ष्मी गणेश जी की प्रतिमा, मिट्टी के दिए, कमल का पुष्प, लक्ष्मी चरण पादुका, इनमें से कोई ना कोई चीज घर लानी चाहिए। इससे साल भर माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है।
फ्रेंड्स, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारियां पसंद आई हों तो आप Upchar Nuskhe चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें।